Yeah. That body girl. I ain't trying to pressure her. No, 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 no. She messed with the temperature.
So what's up squad welcome back to Thundermaster gaming again और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले CPU कूलर्स के बारे में। सो अभी मेरे जो भी सीरीज़ है उसमें आपने देखा होगा कि CPU लाइक कूलर्स के बारे में बात नहीं की, मैंने बाकी सब स्टफ़ के बारे में बात की बट CPU कूलर भी एक ऐसी चीज़ होती है जो भी कंसिडरेबल टॉपिक्स होता है। अगर मैं अपने मेरी cabinet वाली वीडियो देखी होगी तो आपको पता चला होगा CPU कूलर जो है वो कितना मैटर करता है to fit inside a cabinet so बस आज का वीडियो टॉपिक है कौन सा कूलर आपके लिए बराबर या which cooler is right for you to go with and what kind of thing you are having यानी कौन सा चीज़ करो गेमिंग एडिटिंग और अदर थिंग्स लाइक क्या थ्री डी जो वर्क्स है A I and deep learning all that stuff so ठीक है सो चलिए शुरू करते हैं तो मेरे साइड में लेट्स बिगिन सो देखो CPU कूलर्स बहुत टाइप के आते हैं। अभी मैं कुछ बताऊँ तो हाई प्रोफाइल कूलर्स आते हैं लो प्रोफाइल कूलर्स आते हैं। अभी हाई प्रोफाइल लो प्रोफाइल इनकी इकोनॉमी या मनी की वजह से मत सोचना। हाई प्रोफाइल लो प्रोफाइल होता है हाई प्रोफाइल यानी बड़े कूलर्स लो प्रोफाइल होता है छोटे कॉम्पैक्ट बट पावरफुल कूलर्स जो कि मिनी I T x में यूज़ होते हैं या जिन कैबिनेट्स में ज़्यादा जगह नहीं होती बड़े टावर कूलर्स के लिए उसके उस हिसाब से। ठीक है? सो और आता है फिर A I O liquid cooler all in one liquid cooler उसके बाद आता है the ultimate the goddess of all coolers custom water loop liquid cooling ठीक है कस्टम वाटर लूप भी होती है तो ये मत भूलना। और फिर अभी हम बात करते हैं सबसे बेसिक से तो cooler C P U cooler only जो एक सिंपल टावर कूलर्स आते हैं नॉर्मल सिंगल टावर छोटे वाले फैंस के, एक फ़ैन के साथ वन ट्वेंटी एम एम क्या तो वो वाले के साथ। चलो फिर, अभी वो वाले कूलर जो आते हैं वो बेसिक से एक रेडिएटर जो के साथ आते हैं कॉपर पाइप्स के साथ आते हैं तो वो कूलर्स आपको क्यों लगाना चाहिए और कौन से प्रोसेसर के साथ लगाना चाहिए, कौन सा रेंज में? अगर आपका प्रोसेसर कोर्स वाइज अगर मैं बात करूँ तो अगर आपका प्रोसेसर एक four core four thread four core eight thread six core six thread का है तो आप वो लगा सकते हो। ऑल दो सिक्स कोर सिक्स से थोड़ा ज़्यादा हो गया बट ओवर क्लॉक कर रहे हो तो वो मतलब अगर स्टॉक कूलर से थोड़ा अपग्रेडेशन अच्छा है तो वो कूलर्स आप लगा सकते हो उसमें। तो वो बहुत अच्छे कूलर्स है, मैं भी वो लगा तो मेरा फोर को फोर थ्रेड का है तो ए आई ओ तो नहीं लगा पाया मैं बट या अब आई जी पी यू है तो ज़्यादा हीट निकलेगी तो मुझे कूलर लगाना ही था तो इसलिए। और फिर थोड़ा लाइक आपका बजट है तो आप अराउंड ये जो कूलर्स है ये टू थाउजेंड रुपीज़ के अंदर अंदर मिल जाएंगे, और ये टू थाउजेंड रुपीज़ के ऊपर भी मिलते हैं। इनका फिर रेडिएटर बड़ा होता है, ये फिर RGB कंट्रोल कस्टमाइजेबल होती है, एड्रेसेबल RGB जिसे बोलते हैं, तो वो सब चीज़ें फिर इसके एस्थेटिक लुक्स मैटर करते हैं, ठीक है, उस चीज़ों में। तो अगर आपको लेना है तो मैंने लिया था ant esports का ice C six twelve cooler लिया था, वो बहुत अच्छा चलता है मेरा कूलर। उसके बारे में एक डेडिकेटेड रिव्यू वीडियो भी आ जाएगा, अनबॉक्सिंग वीडियो भी आ जाएगा, so don't worry for that. So फिर ये जो कूलर्स अभी इस बजट रेंज में जो है वो बहुत अच्छे परफॉर्म करते हैं, आपको एक बहुत अच्छे लाइफ टाइम के लिए दे सकते हो। अगर आपको इंटेल पेंटियम है, आपको इंटेल के कूलर से थोड़ा ऊपर जाना है तो आप ये कूलर ले सकते हो। It is a must worthy buy for that thing also और हीट भी कम निकालेगा। और आपको अगर आपके cabinet में फैंस नहीं है तो ये तो मस्ट चीज़ होती है, लाइक थोड़ा कूलिंग दे सकता है। और उसके साथ साथ बात करूँ तो अभी आते हैं ए आई ओ कूलर्स के ऊपर, उससे पहले आते हैं टावर कूलर्स पे। अभी टावर कूलर्स तो ये मैंने बात कर दी फर्स्ट टाइप ऑफ। अभी दूसरे टाइप ऑफ टावर कूलर्स आते हैं डुअल टावर। डुअल टावर यानी दो टावर्स आते हैं। अभी ये आप अगर सर्च करोगे dual tower air liquid dual tower air coolers के बारे में तो आपको पता चल जाएगा कि ऐसे दो टावर कूलर्स होते हैं, उसके नीचे से लाइक कॉपर पाइप्स जारी होती है with like galvanise coating I think so होती है। सो उसमें तो फिर उससे होता है कि आपका जो कूलर है वो डबल हो जाता है। Double the size means double the cooling. अभी वो किस चीज़ के लिए यूज़ होता है, वो जो टावर कूलर्स है वो ए आई ओ कूलर्स को भी बीट कर देते हैं। वो कैसे बीट करते हैं उसके पीछे का भी रीज़न है। अभी उसके नीचे जो क्रोमियम की प्लेट लगी होती है ना, जो बेस प्लेट होती है डुअल टावर्स के नीचे, सो उससे क्या होता है उसका रेडियस बड़ा होता है। और जो A M D Ryzen processors है उसमें आप देखोगे तो उसका सी सी एक्स कोर लेआउट बहुत अलग होता है, थोड़ा साइड साइड में होता है, ना कि सेंटर में होता है, ना कि मोनोलिथिक पैटर्न में होता है जैसे इंटेल है, ठीक है। तो उससे क्या होता है उसका जो डुअल टावर का बेस प्लेट जो है वो बड़ा होता है, तो वो प्रोसेसर के डाई के ऊपर ज़्यादा कवर कर लेता है जो भी हीटिंग एरियाज़ है। तो जैसे ही वो डुअल टावर आप लगाते हो, भले ही बल्कि हो, पर आपको परफॉर्मेंस कूलिंग वो एकदम अच्छी देगा, बिकॉज वो उससे क्या हो जाता है कि आपको जो रेडियस जो उसका जगह है, एरिया है, वो ज़्यादा बढ़ जाता है उसका, तो कूलिंग अच्छी हो पाती है। और ए आई ओ में क्या रहता है, आपको एक छोटा पंप रहता है, वो उतनी जगह पे रिस्ट्रिक्टेड रहता है, ये वैसा नहीं रहता। डुअल टावर में आप दो फैंस लगा सकते हो, दो क्या तीन फैंस लगा सकते हो, एक बीच में लगता है और एक पहले लगता है दोनों के, ठीक है। तो वैसा तो ये परफॉर्मेंसेस अच्छी देता है और इसकी प्राइसिंग भी कम रहते हैं। अराउंड आपको दस हज़ार के अंदर अंदर बहुत अच्छे कूलर्स, टावर कूलर्स मिल जाएंगे। अराउंड छः हज़ार के अंदर लाइक जितने में आप टू फोर्टी एम एम का कूलर ले सकते हो ए आई ओ, उससे अच्छा परफॉर्मेंस तो ये कूलर्स दे देते हैं। बट ओवरऑल ये बल्कि बहुत होते हैं, तो cabinet में फिट होना, फिर रैम हाइट्स इशू, ये सब भी रीज़न फिर फेस करना पड़ता है, तो उसके वजह से फिर कोई इतना ज़्यादा इसको यूज़ नहीं करता है। पर जिसको परफॉर्मेंस चाहिए वो इस कूलर को रिकमेंड करता है और खुद भी वो यूज़ करता है। पीसी एंथुसियास्ट खुद यूज़ करते हैं ऐसे टाइप्स ऑफ कूलर्स को, बहुत कम होंगे बट या यूज़ करते हैं। अभी बात करते हैं ए आई ओ कूलर्स पे। ए आई ओ कूलर्स क्या होते हैं, वो उसमें बहुत सारे टाइप्स होते हैं, लाइक रेडिएटर साइजेस मैटर करते हैं, वन ट्वेंटी एम एम होते हैं तो वन ट्वेंटी एम एम वाले वो तीन चार हज़ार रुपये का, तो उससे अच्छा तो ये पंद्रह सौ का कूलर आता है वही ले लो। तो उसके बाद टू फोर्टी टू एट्टी फिर three sixty four eighty M M के रेडिएटर भी आते हैं, पर वो फोर एट्टी तो बहुत बड़ी फुल टावर cabinet में आ जाते हैं वो। तो मैंने पिछले अच्छे cabinet वाले वीडियो में फुल टावर cabinet के बारे में नहीं बताया था बिकॉज़ वो ज़रूरत भी नहीं थी, कोई इतना पीसी बिल्ड करेगा भी नहीं, जो मेरी वीडियोस देख रहे हैं या पता नहीं कोई कर भी ले I don't know so उसके बारे में तो मैंने बात नहीं की बट उतने बड़े रेडिएटर्स भी होते हैं कस्टम लूपिंग में यूज़ करते हैं। अभी हम आगे आ जाते हैं तो रेडीमेड कूलर्स की बात करते हैं। सो वो रेडीमेड कूलर्स क्या होता है, अभी ये जो कूलर्स होते हैं, आप टावर कूलर्स देखो, छोटे होते हैं एस्थेटिक लुक वाइज अच्छे दिखते हैं, एक मिनिमलिस्टिक सेटअप दिख जाता है। ए आई ओ मतलब यार लिक्विड कूलिंग कर रहा है बंदा थोड़ा लाइक जिसको पता नहीं उसको अट्रैक्ट करने में बहुत अच्छा आता है। तो बहुत लगता है यार ये तो इतना जाड़ा कूलर कौन but A I O cooler लगा रहा है बंदा। तो थोड़ा अट्रैक्ट बंदा होगा ही ज़रूर। तो यही बहुत चीज़ें रहती है जो फैक्ट्स ये सब मैटर करते हैं और ये बहुत मैटर करते हैं यार like A I O cooler जिसको भी लाइक चाहिए वह एस्थेटिक पर्पसेस के लिए ले सकता है। और इसमें एस्थेटिक पर्पज़ इसमें आर जी बीज भी आने लगे आर जी बी फैंस जो कूलर्स पे लगते हैं, उसके रेडिएटर पे और जो पाइप से फिर कूलेंट पंप है, यानी उसके जो मेन सी पी यू ब्लॉक पे आता है। अभी इसके भी बहुत सारे वेरिएंट्स होते हैं। जो भी पंप रहता है उसका वाटर पंप वो सी पी यू ब्लॉक के अंदर रहता है या फिर वो रेडिएटर के अंदर रहता है एम एस I radiator के अंदर रहता है और कुछ कुछ कंपनीज होती है जिसके पाइप के अंदर रहता है। हम्म, पाइप के अंदर। तो वो बहुत सारे उनके अभी स्ट्रैटेजीज हैं, वो उनके हिसाब से वो सोचते हैं कि उनका फिर कूलर्स कितना लॉन्ग टर्म रह सकता है और ये वो तो वो उस चीज़ की बात होती है। तो फिर ये ऐसे ऐसे सिनेरियोज भी बहुत रहते हैं, मैंने चेक किया है तो जितने है तो वैसे, और फिर ये वर्दी भी उतने लगते हैं मुझे बिकॉज़ कम रहते हैं एस्थेटिक लुक में ज़्यादा अच्छे रहते हैं, आपकी रैम प्रॉब्लम भी नहीं होती। रैम आप सपोज आर जी बी लिया है तो वो भी बहुत अच्छे तरीके से दिखेगी, वो छुपेगी नहीं। और आपका जो पी सी है वो ज़्यादा बड़ा तो नहीं, बल्कि तो नहीं लगे, बट छोटा सा रहेगा आपका cabinet. Cabinet छोटा नहीं लगेगा, पीसी के अंदर इतना ज़्यादा माल मसाला नहीं रहेगा, but although this is a powerful PC. और मेरे दिमाग में बहुत ए आई ओ के बारे में आइडियाज़ आते रहते हैं जो मैं आपको किसी और टाइम बताऊंगा, अभी तो लाइक इसका चल रहा है। तो ये ऐसा कुछ चीज़ें होता है इस चीज़ में कि लाइक वो वाटर से वो कूल होता है, वो जो लूप होता है वो, और जो इसका बेस प्लेट होता है जो सी पी यू ब्लॉक का, वो होता है कॉपर का। Copper is a great conduct of heat, ठीक है। सो ये भूलना मत। उसके बाद हम बात करते हैं अभी नेक्स्ट टॉपिक के बारे में जो कि है कस्टम वाटर लिक्विड कूलिंग। अभी इसमें क्या होता है, ए आई ओ का बड़ा वर्जन है। इसमें क्या होता है, आप लिटरली एक वाटर टैंक, छोटा सा एक वाटर टैंक लगा देते हो अपने cabinet के अंदर, एक हाफ लीटर का रहता है, उसके अंदर फिर वो नीचे से पंप रहता है और वो पंपिंग करता है वैसे, ठीक है। फिर वो वैसे फिर वो जाता है सबसे पहले रेडिएटर में, और उसके पाइप्स जो रहते हैं वो मैटर करते हैं, बिकॉज़ वो पाइप्स जो रहते हैं वो सिलिकॉन पाइप्स नहीं रहते, वो हार्ड पाइप्स रहते हैं। जो हार्ड पाइपिंग जो रहते हैं ना वो बहुत महंगे आते हैं। जो किट्स होते हैं ना ये बहुत महंगे, like sixty thousand, eighty thousand, lakh rupees तक के किट्स आते हैं। और सबसे बेसिक किट तो थर्टी थाउजेंड रुपीज़ से चालू होता है वाटर कूलिंग का।
तो उसमें होता क्या बेनिफिट कि ये जो है आप पूरा डी कर सकते हो, आपको फुल एक्सेस मिल जाता है। अभी कैसे? सपोज़ मैंने इसको जीपीयू ग्राफिक कार्ड को भी वाटर कूलिंग कर सकते हैं इसमें, जो उनका जो वाटर कूलिंग पंप रहता है उसके मदद से, फिर उसको लगाओ ग्राफिक कार्ड को जो मेन कूलिंग सिस्टम में खोलो, फिर वो लगाओ तो वैसा कर सकते हो। तो सीपीयू कर सकते हैं, फिर ग्राफिक कार्ड क्यों नहीं कर सकते? कर सकते हो। तो उसमें होता क्या है, लोग क्या करते हैं, अभी मैंने एक T D five hundred mesh cabinet देखा, उसमें फ्रंट और टॉप में दोनों three sixty M M radiators लगते हैं। लोग क्या करते हैं, दोनों साइड पे थ्री सिक्सटी लगा देंगे, उसको कनेक्ट कर देंगे और एक एंड जो रहेगा वो जाएगा सीपीयू में और दूसरा एंड जो रहेगा वो जाएगा like kind of GPU में। सो एक लूप वो बना देते हैं, ऐसा लूप, ठीक है, जो और वो ऐसा लूप वो जैसे ही क्रिएट कर देते हैं, उससे क्या होता है, डुअल कूलिंग। आप पुश पुल कॉन्फ़िगरेशन में लगा तो रहे हो, पर दो रेडिएटर्स आप पुश पुल कॉन्फ़िगरेशन में लगा रहे हो। अभी पुश पुल कॉन्फ़िगरेशन क्या है, एक साइड से हवा पुश होती है एक साइड के फ़ैन से, और दूसरी साइड से वो हवा को पुल करता है, जो पुश्ड एयर है उसको पुल करने में हेल्प करता है, इसलिए उसको पुश पुल कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं। सो यही है कुछ ब्रीफ्स। और फिर यही आप ग्राफिक कार्ड को भी कूल कर सकते हो उसके टेम्परेचर्स के लिए, और बहुत पीसी एंथुजियास्ट करते हैं। और कूलिंग तो इससे भी खतरनाक वाली नाइट्रोजन, लिक्विड नाइट्रोजन कूलिंग भी होती है, बट ऑल दो वो कोई नहीं करता और उसको ओवरक्लॉकिंग मैटर्स के लिए ही यूज़ किया जाता है सिर्फ, और कोई इतना ज़्यादा लाइक रेगुलरली तो लिक्विड नाइट्रोजन है नहीं जो यूज़ करते बैठे बंदा। तो बस कुछ इतने ही चीज़ें थे जो कूलिंग था आपको ब्रीफ में जिसके बारे में जानना चाहिए था। सो अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हो तो मेरे पास और भी इसके वीडियोस है सीरीज़ में, तो मेरे यूट्यूब चैनल पे देखो Thunder Master गेमिंग पे, तो आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी how does PC work या how do PC works, तो वो प्लेलिस्ट मिलेगी, आप उसमें चेक कर सकते हो। मेरे बाकी और भी वीडियोस हैं। Don't forget to like share share subscribe. और जो भी बंदा फर्स्ट टाइम देख रहा है, हैरान हो गए होगे तुम, but liquid cooling also exist in this world, ठीक है। सो डिसलाइक करना भी मत भूलना, अगर किसी को करना है तो कुछ कमियां निकालनी है तो कर सकते हो, और बस कमेंट कर देना कि क्या कमी थी, या फिर Discord पे मुझे कॉल करके बता सकते हो, मैं एवरी टाइम Discord पे अवेलेबल रहता हूँ। सो, अभी ये वीडियो हो गई दस ग्यारह मिनट की, चलो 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 बाय बाय गाइस, बहुत टाइम हो गया, and your time and my time is also valuable for our own self also, ठीक है। So bye bye guys, and always relax, recharge and reflect what you are doing. Okay, this is a quote that I have been inspired from to run this YouTube channel, और बस ये मेरी इंस्पिरेशन है, तो मैं इसको फॉलो करते आ रहा हूँ और मैं इसको ही तुम्हें शेयर भी कर रहा हूँ, तो इसकी वजह से आप ये मेरी वीडियोस देख रहे हो, ठीक है। चलो फिर guys, take care, bye bye, good bye, see you in the next video.